Hello everyone, welcome to my channel. तो आइए आज हम लेकर के आए हैं CBSE class twelve को पॉलिटिकल साइंस को, जिसमें आज का चैप्टर है थ्री समकालीन विश्व में अमेरिकी वर्चस्व। तो आइए आज का हमारा टॉपिक है समकालीन विश्व में अमेरिकी वर्चस्व के बारे में जानते हैं। अमेरिकी वर्चस्व क्या है उसके बारे में जानते हैं। तो वर्चस्व मीन्स होता है आधिपत्य, यानी जो अपने अनुसार काम करवा सके, तो उसी को वर्चस्व या आधिपत्य कहा जाता है। तो आइए इस वीडियो में हम देखेंगे और ये एनसीईआरटी बुक क्लास ट्वेल्व का जो ये चैप्टर है समकालीन विश्व में अमेरिकी वर्चस्व, उसका निचोड़ पॉइंट को लेकर के आए हैं इस वीडियो में। तो इस पॉइंट को देखिए, आपको समझ में आएगा कि एनसीईआरटी बुक से जो चैप्टर है उससे कोई भी पॉइंट नहीं छूट पाएगा आपको। तो इसमें वीडियो को देखिए और महत्वपूर्ण पॉइंट को समझिए। तो आइए शुरू करते हैं। शीत युद्ध का अंत हो गया तथा अमेरिका विश्व के विश्व की सबसे बड़ी शक्ति के रूप में उभरा उभरा। अमेरिकी प्रभुत्व या एक ध्रुवीय विश्व युग का आरंभ हुआ, यानी प्रथम विश्व युद्ध, शीत युद्ध का अंत हो जाता है। शीत युद्ध का अंत होता है सोवियत संघ के विघटन के बाद। तो जैसे ही सोवियत संघ का विघटन होता है, शीत युद्ध का अंत होता है उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में। उन्नीस सौ नब्बे ईस्वी तक शीत युद्ध का दौर रहा। उन्नीस सौ पैंतालीस से उन्नीस सौ नब्बे ईस्वी तक शीत युद्ध का दौर रहा था। और द्वितीय विश्व युद्ध की शुरुआत उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में हुई थी, एक सितंबर उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में, और इस चला था दो सितंबर उन्नीस सौ पैंतालीस ईस्वी तक। तो उन्नीस सौ पैंतालीस ईस्वी शीत युद्ध का अंत हो गया था उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में, सोवियत संघ के विघटन के बाद ही। इससे पहले वाले वीडियो में हम शीत युद्ध के दौर जो चला था इसको पढ़ाए हैं। उसके बाद दो ध्रुवीय विश्व के जो है उसके बारे में भी हम दूसरे चैप्टर में पढ़ाए हैं, तो उस वीडियो को जा कर के देखिए और वहाँ से समझिए। इसके बाद इस वीडियो को देखिए तो बहुत ही आसानी से समझ में आ जाएगा। तो अमेरिकी प्रभुत्व का एक ध्रुवीय विश्व का युग आरंभ हुआ और नई विश्व व्यवस्था की शुरुआत हुई। संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा इराक के विध बल प्रयोग की अनुमति दिए जाने के अमेरिकी राष्ट्रपति जॉर्ज बुश ने नई विश्व व्यवस्था की संज्ञा दी। तो संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना हुई थी यूनाइटेड नेशन की 24 अक्टूबर 1945 ईस्वी में, जिसका मुख्यालय सन फ्रांसिस्को में है, है। तो ये संयुक्त राष्ट्र की स्थापना हुआ था 24 अक्टूबर 1945 ईस्वी को हुआ था, जिसके संयुक्त राष्ट्र संघ के संस्थापक सदस्य देशों की संख्या उस समय इक्यावन थी। तो दूसरे व्यवहार को प्रभावित या नियंत्रित करने की क्षमता जिसे कि हम उसे मनचाहा काम करवा सको, उसी को वर्चस्व या आधिपत्य कहा जाता है। तो हम देखते हैं, देखे हैं इससे पहले वाले वीडियो में हमने देखा है कि विश्व युद्ध के दौरान और वो दो जो है विश्व युद्ध के दौरान दो राष्ट्रों के दो बड़ी शक्ति के रूप में दो राष्ट्र उभर करके आए थे, जिसको दो द्विध्रुवीय कहा जाता है, अमेरिका और संयुक्त राष्ट्र संघ। तो इसी के बाद शीत युद्ध का अंत होता है, क्योंकि सोवियत संघ का विघटन हो जाता है, इसके साथ ही शीत युद्ध का अंत होता है। तो शीत युद्ध के अंत के बाद की एक घटना है जो उसके बाद विश्व एक बड़ी शक्ति के रूप में उभर करके सामने आता है। पूरे विश्व में अमेरिका बड़ी शक्ति के रूप में उभर करके सामने आता है। नई विश्व व्यवस्था की शुरुआत होती है। संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा इराक के विध बल प्रयोग की अनुमति दिए जाने के अमेरिकी राष्ट्रपति जॉर्ज बुश ने नई विश्व व्यवस्था की संज्ञा दी। दूसरों के व्यवहार को प्रभावित या नियंत्रित करने की क्षमता, जिसे कि हम उसमें मनचाहा काम करवा सके, तो उसी को वर्चस्व या आधिपत्य कहा जाता है। तो इतिहास हमें बताता है कि विश्व में किसी भी देश का वर्चस्व स्थायी नहीं रह सकता है। तो स्वाभाविक है कि विश्व में बहुत दिनों तक एक भी देश का, किसी एक देश का वर्चस्व नहीं रह सकता है अस्थायी रूप से। तो विश्व राजनीति में विभिन्न देश या देशों के समूह ताकत पाने और कायम रखने की लगातार कोशिश करते हैं और यह ताकत सैन्य प्रभुत्व, आर्थिक शक्ति, राजनीतिक रुतबे और सांस्कृतिक विकास के रूप में होती है। तो अमेरिका, अमेरिकी वर्चस्व की शुरुआत सोवियत रूस के उन्नीस सौ इक्यानवे में विघटन के बाद, जैसे सोवियत रूस के उन्नीस सौ इक्यानवे में विघटन होता है और शीत युद्ध का अंत होता है, तो अमेरिकी वर्चस्व की शुरुआत होती है सोवियत संघ के विघटन के बाद, उन यानी उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद। तो द्वितीय विश्व युद्ध के बाद अमेरिका विश्व की सबसे बड़ी शक्ति बनकर उभरता है, उभरा था उस समय। और अमेरिका द्वारा जापान की विध परमाणु बल का प्रयोग किया, यानी जापान पर अमेरिका द्वारा जो परमाणु बम गिराया गया था नागासाकी और हिरोशिमा पर 9 अगस्त और 6 अगस्त को, तो उस समय अमेरिका के विरुद्ध, सॉरी, अमेरिका जापान के विरुद्ध बम परमाणु बम गिराया था। युद्ध के दौरान अमेरिका का निर्यात बढ़ा और विश्व की सबसे बड़ी आर्थिक शक्ति बन गया था। अमेरिका विश्व की सबसे बड़ी आर्थिक शक्ति के रूप में सामने आया था और द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान। तो अब नेक्स्ट पॉइंट है कि विश्व पर वर्चस्व का प्रभाव किस प्रकार से पड़ा अमेरिका का। तो इराक ने कुवैत पर हमला किया, संयुक्त राष्ट्र संघ ने कुवैत को मुक्त कराने का फैसला लिया, यूनाइटेड नेशन जिसको बोलते हैं, जिसका स्थापना 24 अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस ईस्वी को हुआ था। तो यूएन ने इसे ऑपरेशन डिजर्ट स्टॉर्म नाम दिया, सैनिक अभियान का नाम दिया गया इसको। तो संयुक्त राष्ट्र संघ की आड़ में यह अमेरिकी अभियान था। इसकी सेना में प्रमुख जनरल नॉर्मन श्वार्ज़कॉफ थे। चौंतीस देशों की सेना में जो चौंतीस देश की सेना थी उसमें से पचहत्तर प्रतिशत सैनिक अमेरिका के थे। इराक की हार हुई और इसके अतिरिक्त समुद्री मार्ग, स्वतंत्र व्यापार, उदारीकरण, सीटीबीटी, विश्व बैंक, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, आर्थिक प्रतिबंधों द्वारा प्रभाव डालना आदि।
तो इससे पहले हमने संयुक्त राष्ट्र संघ के बारे में डिटेल में पढ़ाया है, क्वेश्चन आंसर भी वहाँ से लेकर के क्वेश्चन आंसर का भी संयुक्त राष्ट्र से संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर है जो हमेशा कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछे जाते हैं, हम वीडियो में उसका वीडियो अपलोड किए हैं, तो आप जा करके उसको संयुक्त राष्ट्र संघ वाले वीडियो को देखिए और समझिए, वहाँ से जो महत्वपूर्ण क्वेश्चन है उसको भी देखिए। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए करिए, लाइक करिए एंड शेयर करिए। तो आइए आगे देखते हैं कि प्रथम खाड़ी युद्ध के द्वारा अमेरिका ने अपनी शक्ति का प्रदर्शन किया, इसे कंप्यूटर युद्ध की संज्ञा दी तथा वीडियो गेम वार भी कहा जाता है। प्रथम खाड़ी युद्ध के द्वारा जो अमेरिका ने शक्ति का प्रदर्शन किया उसे कंप्यूटर युद्ध और वीडियो गेम वार भी कहा जाता है। तो उन्नीस सौ बानवे से 2000 के बीच चुनावों में बिल क्लिंटन अमेरिका के जो राष्ट्रपति थे निर्वाचित हुए, उन्होंने अमेरिका के राष्ट्रपति निर्वाचित हुए उन्नीस सौ बानवे से उन्नीस सौ दो हज़ार के बीच चुनाव जो हुआ उसमें बिल क्लिंटन अमेरिका के राष्ट्रपति निर्वाचित हुए। उन्होंने अंतर्राष्ट्रीय मामलों में दिलचस्पी नहीं दिखाई और उन्नीस सौ निन्यानवे में युगोस्लाविया पर सैन्य कार्रवाई की गई, जबकि वहां अल्बानियाई लोगों ने आंदोलन किया। इसको दबाने के लिए नाटो सेनाओं ने कोसोवो पर अपना कब्जा कर लिया। तो नाटो सेना ने इस को दबाने के लिए, नाटो क्या है तो उत्तर अटलांटिक संधि का संगठन है। नाटो विभिन्न देशों के रक्षा का सहयोग का संगठन है। इसकी स्थापना 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को हुई थी। 4 अप्रैल 1949, 1949 को इसकी स्थापना हुई थी, नाटो की स्थापना। तो इसने दबाने की कोशिश किया, नाटो सेनाओं ने कोसोवो पर अपना कब्जा किया। और उन्नीस सौ अंठानवे ईस्वी में नैरोबी, केन्या तथा दार एस सलाम, तंजानिया के अमेरिकी दूतावासों पर बमबारी हुई। इसका जिम्मेदार अलकायदा आतंकवादी इस्लामी संगठन को माना गया। इसके प्रतिरोध प्रतिशोध में अमेरिकन राष्ट्रपति ने ऑपरेशन इन इन फाइनाइट रीच आतंकवादी इस्लामी संगठन को माना गया। इसके प्रतिरोध में अमेरिका राष्ट्रपति का ऑपरेशन इनफाइनाइट रीच का आदेश दिया। इसके अतिरिक्त सूडान और अफगानिस्तान में अलकायदा के ठिकानों पर क्रूज मिसाइलों से बमबारी की गई। तो क्रूज मिसाइल क्या था? क्रूज मिसाइल किसको कहते हैं? तो क्रूज मिसाइल एक प्रक्षेपास्त्र था। इसका प्रयोग भूमि आधारित या फिर समुद्र आधारित लक्ष्य के विरुद्ध किया जाता था क्रूज मिसाइल को। तो क्रूज मिसाइल से बमबारी की गई, इसकी जानकारी अमेरिका ने यूएन को भी नहीं दी थी, यूनाइटेड नेशन को भी अमेरिका ने इसकी जानकारी नहीं दी थी। 11 सितंबर 2001 में आतंकवादी घटना के विरुद्ध ऑपरेशन इंड्यूरिंग इंड्यूरिंग फ्रीडम चलाया। इस ऑपरेशन में अमेरिका ने सभी देशों को विश्व से आतंकवाद का सफाया करने में योगदान करने को कहा। अमेरिका द्वारा कहा गया कि विश्व में सभी आतंकवाद को सफाया करने में आप सहयोग करें। इसे 9/11 की घटना से जाना जाता है और यह घटना अमेरिका की शक्ति और उसके वर्चस्व की खुली चुनौती थी।
तो इस ऑपरेशन में अमेरिका ने अलकायदा और अफगानिस्तान के तालिबान को निशाना बनाया और नाइन इलेवन की घटना का प्रभुत्व अलकायदा के ओसामा बिन लादेन के निर्धारित निर्देशित थी। 19 मार्च 2003 इराक पर 19 मार्च 2003 को इराक पर आक्रमण यूएन की अनुमति के बिना, यूनाइटेड नेशन के अनुमति के बिना आक्रमण किया और सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्यों फ्रांस, रूस, चीन तो सुदा सॉरी सुरक्षा परिषद के पाँच अस्थायी सदस्य थे और पंद्रह अस्थायी सदस्य, जिसमें से भारत भी एक अस्थायी सदस्य है। तो पाँच अस्थायी सदस्य में से थे अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस, रूस और चीन। तो जो अस्थायी सदस्य थे सुरक्षा परिषद के, फ्रांस, रूस और चीन ने भी इसकी आलोचना की। वास्तव में अमेरिका इराक में सद्दाम हुसैन के शासन को समाप्त करना, अपनी पसंद की सरकार स्थापित करना तथा इराक के तेल भंडार पर नियंत्रण करना था। इसे ऑपरेशन इराकी फ्रीडम कहा गया। सद्दाम हुसैन को बंदी बनाया गया और उस समय मुकदमा चला। दिसंबर 2006 में उसे फांसी दे दी गई। अमेरिका एक एक मात्र महाशक्ति के रूप में है, उसने उसने राजनीति को अपनी इच्छा अनुसार चलाने का प्रयास किया। तो उस समय अमेरिका एक महाशक्ति के रूप में था जिसका वर्चस्व पूरे विश्व में था। तो अपने इच्छा अनुसार उन्होंने राजनीति को अपनी इच्छा अनुसार चलाने का प्रयास किया। अंतर्राष्ट्रीय समस्याओं, संगठनों तथा समझौते को परवाह नहीं की और अपनी बात मनवाने के प्रयास किए। परंतु यह दादागिरी कहीं भी गाँव, नगर, प्रांत, राष्ट्र तथा विश्व में अधिक दिन तक नहीं चलने वाली। उसे चुनौती मिलती है, एक न एक दिन उसको चुनौती तो मिलना ही था, तो मिलती ही है। दादागिरी कब तक चलेगी? तो दादागिरी हमेशा तो चलेगी नहीं। तो उस समय अमेरिका का वर्चस्व था, इसलिए उसका दादागिरी चल रहा था। तो आगे देखते हैं कि वर्चस्व से बचने की क्या उपाय है। तो वर्चस्व से कैसे बचा जा सकता है? पहला पॉइंट है वर्चस्व से बचने का कि बैड वीगन नीति, इसके द्वारा वर्चस्व से बचा जा सकता है। इसका अर्थ है कि वर्चस्व जनित अवसरों का लाभ उठाते हुए विकास करना। अब दूसरा पॉइंट है कि अपने को छिपा लेने की नीति, ताकि वर्चस्व वाले देशों की नजर ना पड़े, यह भी वर्चस्व से बचने का एक महत्वपूर्ण उपाय है। और तीसरा है कि राज्येतर संस्थाएँ और स्वयंसेवी संगठन, कलाकार और बुद्धिजीवी मिलकर अमेरिका वर्चस्व का प्रतिकार करें। तो ये हो सकता है वर्चस्व से बचने का उपाय। नेक्स्ट पॉइंट है कि अमेरिका शक्ति के रास्ते में अवरोध, अमेरिकी सॉरी अमेरिकी शक्ति के रास्ते में अवरोध क्या था? तो उसका महत्वपूर्ण पॉइंट में से पहला पॉइंट है कि अमेरिका की संस्थागत बनावट है। यहाँ शासन के तीन अंगों के बीच शक्ति का बंटवारा है। कार्यपालिका द्वारा सैन्य शक्ति पर अंकुश लगाने का काम करती है। अमेरिका समाज अमेरिका के विदेश सैन्य अभियानों पर अंकुश में बड़ी भूमिका निभाता है। तो अंकुश मीन्स होता है निंदा करना, उत्तरदायी ठहराना, दोष लगाना।
तो अमेरिकी समाज जो है सबसे बड़ी है, अमेरिकी विदेश सैन्य अभियानों में अंकुश लगाने की सबसे बड़ी भूमिका निभाता है अमेरिकी समाज। नाटो जो उत्तरी अंटार्कटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन है, तो इन देशों में बाजार मूलक अर्थव्यवस्था चलती है। नाटो में शामिल देश अमेरिका के वर्चस्व पर अंकुश लगा सकते हैं। भारत अमेरिका संबंध, भारत और अमेरिका के संबंध के बारे में हम लोग जानते हैं। तो सोवियत संघ के पतन के बाद, जब सोवियत संघ का विघटन होता है, पतन होता है, तो पतन के बाद भारत ने अपनी अर्थव्यवस्था का उदारीकरण करने तथा वैश्विक अर्थव्यवस्था से जोड़ने का फैसला किया और इस नीति द्वारा आर्थिक वृद्धि दर के कारण भारत अमेरिका समेत कई देशों के लिए आर्थिक सहयोगी बन गया। तो भारत अमेरिकी संबंधों के बीच प्रौद्योगिकी और अमेरिका में बसे अनिवासी भारतीयों से संबंधित दो नई बातें उभरी। यानी सोवियत संघ का पहला जो है, सोवियत संघ का विघटन जो उन्नीस सौ इक्यानवे में हो गया था, तो विघटन के साथ ही द्विध्रुवीय के से विश्व व्यवस्था एक ध्रुवीय में बदल गई। पहले तो द्विध्रुवीय में सोवियत संघ था और अमेरिका, तो सोवियत संघ के विघटन के साथ ही अमेरिका एक मजबूत राष्ट्र के रूप में विश्व के सामने खड़ा हुआ, विश्व के सामने उभर के कर आया। तो द्विध्रुवीय से अब जो व्यवस्था हुई एक ध्रुवीय बदल गई थी उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद। तो विश्व में अमेरिका के वर्चस्व की शुरुआत उन्नीस सौ इक्यानवे में हुई थी। उन्नीस सौ इक्यानवे में विश्व में अमेरिका के वर्चस्व की शुरुआत हुई क्योंकि सोवियत संघ का विघटन उन्नीस सौ इक्यानवे में हो गया था। तो अगस्त 1990 में इराक ने कुवैत पर हमला कर दिया। पहली बार संयुक्त राष्ट्र संघ ने कुवैत को मुक्त कराने के लिए बल प्रयोग की अनुमति दे दी। संयुक्त राष्ट्र संघ ने भी कुवैत को मुक्त कराने के लिए बल प्रयोग की अनुमति दे दी थी। अमेरिकी राष्ट्रपति जॉर्ज बुश ने इसे विश्व व्यवस्था की संज्ञा दी। तो अमेरिकी राष्ट्रपति जो उस समय जॉर्ज बुश थे, तो उन्होंने विश्व व्यवस्था की संज्ञा दी और उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में अमेरिका में राष्ट्रपति जॉर्ज बुश डेमोक्रेटिक पार्टी के उम्मीदवार विलियम जेफसन बिल क्लिंटन से राष्ट्रपति पद का चुनाव हार गए। तो उम्मीदवार जो थे विलियम जे जेफसन बिल क्लिंटन, तो उन्होंने राष्ट्रपति पद का जो चुनाव हुआ उसमें वे हार गए। उन्नीस सौ बानवे में अमेरिका के राष्ट्रपति जॉर्ज बुश डेमोक्रेटिक पार्टी के उम्मीदवार थे विलियम जे जेफसन बिल क्लिंटन से वो हार गए थे जॉर्ज बुश राष्ट्रपति पद से। तो बिल क्लिंटन ने विदेश नीति की जगह, जब बिल क्लिंटन राष्ट्रपति बने अमेरिका के, तो उन्होंने विदेश नीति के जगह पर घरेलू नीति पर अधिक जोर दिया और ग्यारह नौ दो हज़ार एक के दिन America world trade centre और पेंटागन पर आतंकवादी हमले ने अमेरिका की सुरक्षा को पोल खोल दी। तो ऑपरेशन इराकी फ्रीडम को सैन्य और राजनीतिक धरातल पर असफल माना गया क्योंकि इसमें तीन हज़ार अमेरिकी सैनिक, बड़ी संख्या में इराकी सैनिक और लगभग पचास हज़ार निर्दोष नागरिक मारे गए। अमेरिकी की ढांचागत ताकत, जिसमें समुद्री व्यापार मार्ग, इंटरनेट आदि शामिल है, इसके अलावा एमबीए की डिग्री और अमेरिका मुद्रा, अमेरिकी मुद्रा डॉलर का प्रभाव इसके आर्थिक वर्चस्व को बढ़ा देते हैं। तो अमेरिकी ज़मीन पर 9/11 के इस हमले को, जो 9/11 में हमला हुआ था, आतंकी हमला, तो इस हमले को अब तक का सबसे गंभीर हमला माना जाता है। और 19 मार्च 2003 को ऑपरेशन इराकी फ्रीडम के नाम पर अमेरिका ने इराक पर सैन्य हमला किया। अमेरिकी वर्चस्व, प्रभुत्व, सैन्य प्रभुत्व, आर्थिक शक्ति, राजनीतिक रुतबे और सांस्कृतिक बढ़त के रूप में शीत युद्ध के अंत के बाद, यानी शीत युद्ध का अंत उन्नीस सौ नब्बे में होता है, उन्नीस सौ इक्यानवे में सोवियत संघ का विघटन होता है, सोवियत रूस का, और इसके बाद एक ध्रुवीय ध्रुवीयता का उदय होता है। तो शीत युद्ध के अंत के बाद विश्व में देखा जा सकता है। तो अमेरिकी सैन्य प्रौद्योगिकी में इतना आगे है कि विश्व का कोई भी देश इस मामले में उसकी बराबरी नहीं कर सकता, जितना पैसा अमेरिका से नीचे के बारह ताकतवर देश, बारह ताकतवर देश अपनी सैन्य क्षमता में खर्च करते हैं। यानी विश्व के जो अमेरिका से नीचे जितने भी बारह ताकतवर देश हैं, अपनी सैन्य क्षमता में जितना खर्च करते हैं उतना खर्च अमेरिका अकेला करता है सैन्य क्षमता पर। तो पेंटागन अपने बजट का एक बड़ा हिस्सा रक्षा अनुसंधान और विकास तथा प्रौद्योगिकी पर खर्च करता है। द्वितीय विश्व युद्ध से पहले ब्रिटिश नौसेना ने संपूर्ण विश्व पर कब्जा कर रखा था और द्वितीय विश्व युद्ध के बाद ऐसा कोई स्थान नहीं, महासागर नहीं जहां अमेरिकी नौसेना ना हो। यानी हर जगह जहां देखा जाए वहां महासागर हो या फिर कोई भी जगह पे ऐसा नहीं रहा जहां अमेरिकी नौसेना नहीं है द्वितीय विश्व युद्ध से, द्वितीय विश्व युद्ध के बाद। तो अंतरिक्ष में अधिकांश उपग्रह अमेरिका के है। इंटरनेट अमेरिकी सैन्य अनुसंधान परियोजना का परिणाम है। ब्रेटन वुड्स प्रणाली अमेरिका द्वारा कायम की गई, जो विश्व की अर्थव्यवस्था की बुनियादी संरचना है। विश्व बैंक, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष और विश्व व्यापार संगठन अमेरिकी वर्चस्व का परिणाम है। तो नीली जींस, मैकडोनाल्ड आदि अमेरिका के सांस्कृतिक वर्चस्व के उदाहरण है, जिसमें विचारधारा, खान पान, रहन सहन, रीति रिवाज और भाषा के धरातल पर अमेरिका का वर्चस्व कायम हो रहा है। इसके अंतर्गत जोर जबरदस्ती से नहीं बल्कि रजामंदी से बात मनवाई जाती है।
तो अमेरिका में विश्व का पहला बिज़नेस स्कूल उन्नीस सौ इक्यासी में खुला खुला था। अमेरिका में पहला बिज़नेस स्कूल 1881 में खुला था। अन्य देशों की, अन्य देशों में इसकी शुरुआत 1950 में हुई थी। 1950 में सबसे पहले अमेरिका में ही बिज़नेस स्कूल खुला था 1881 में। और बाकी देशों में अगर देखा जाए तो 1950 में ही इसकी शुरुआत हुई थी। तो एमबीए का पाठ्यक्रम उन्नीस सौ ईस्वी से आरंभ हुआ। आज विश्व में अमेरिका का दबदबा सैन्य शक्ति या आर्थिक बढ़त के बूते पर नहीं ही नहीं, बल्कि अमेरिका की सांस्कृतिक मौजूदगी भी इसका कारण है। तो अमेरिका का जो वर्चस्व है, जो जो दबदबा बना हुआ है तो सैन्य शक्ति या फिर आर्थिक बढ़त के बूते पर ही सिर्फ़ नहीं है इसका वर्चस्व अमेरिका का, बल्कि अमेरिका का वर्चस्व संस्कृति पर भी है और आर्थिक जो स्थितियाँ हैं इस पे भी है, सैन्य दबदबा जो है इस पे भी है। तो अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था में केवल नाटो ऐसा संगठन है जो अमेरिका की ताकत पर लगाम कस सकता है। तो अंतर्राष्ट्रीय जो व्यवस्था है उस पर नाटो एक ऐसा संगठन है जो अमेरिका की ताकत पर लगाम लगा सकता है नाटो। तो नाटो क्या है, हमने पहले ही बताया कि नाटो अटलांटिक संधि संगठन के विभिन्न देशों के रक्षा सहयोग का एक संगठन है जिसकी स्थापना 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को 14 अप्रैल 1949 को हुई थी नाटो की स्थापना। तो शीत युद्ध में, शीत युद्ध के काल में भारत सोवियत संघ के, के अधिक करीब था। शीत युद्ध के दौरान, शीत युद्ध के जब चल रहा था तो भारत सोवियत संघ के करीब था। सोवियत संघ से उसका संबंध बहुत अच्छा था। लेकिन जब सोवियत संघ का विघटन हो गया तो सोवियत संघ के विघटन के बाद विश्व राजनीति में अमेरिकी वर्चस्व के कारण भारत को अमेरिका से अपने संबंध अच्छे बनाने ही होंगे। तो इस प्रकार से भारत ने भी अमेरिका से अपने अच्छे संबंध को बनाना शुरू किया और भारत, चीन और रूस मिलकर अगर चाहे तो भारत, चीन और रूस मिलकर अमेरिकी वर्चस्व को चुनौती दे सकते हैं, परंतु इन देशों के बीच आपसी मतभेद हमेशा रहा है और अभी तक चल रहा है। तो अमेरिकी वर्चस्व को चुनौती स्वयंसेवी संगठन, सामाजिक आंदोलन और जनमत के आपसी मेल से ही मिलेगी। मीडिया, बुद्धिजीवी, कलाकार और लेख, लेखक अमेरिकी वर्चस्व के प्रतिरोध में आगे आकर एक विश्वव्यापी नेटवर्क बना सकते हैं। तो ये थे आज के हमारे समकालीन विश्व में अमेरिकी वर्चस्व का वीडियो जे एन बुक से महत्वपूर्ण पॉइंट को लेकर के आए थे हम। तो thank you, video subscribe करें, लाइक करें एंड शेयर करें।